यहां पे अंगुठे वाली एक सॉक्स लिखे है उग डिजाने सॉक्स अगर पसंद आती है तो प्रेस वीडियो को लाइक करें चैनल में पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक कमेंट करके जुरूब होता है कि वीडियो आप सबको कैसी लगी यहां पर अब इस तरह से पहला पंदा उतारेंगे धागा आगे करते हो यहां पे हम 15 पंदो को पहले उल्टा बनाएंगे दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, डस, ग्यार, बार, तेर, चाओधा और यह 15 15 पंदे हम ने यहां पे बुल लिए 15 पंदे हम में दे छोड़ देंगे 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 और एक पंदरा बीच में हमारे 15 पंदे हम देखे 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 और एक पंदरा अब धागा पीछे करेंगे अब इन 15 पंदों में हमें पंदा बढ़ाना है पहला पंदा हम सीधा बनाएंगे धागा एक बर लपेटना आपको यहां पे जाली डालते है यानि एक पंदा बढ़ाना है में और एक बर फिरसे बुन लेंगे तो एक पंदा से तीन पंदा बढ़ाना है ठीक है इस तरह से करते हैं 15 फंदों में हमें एक फंदे से 3 फंदा बनाना है जैसे मैंने अब निसक्ते में बनाये हुआ força केमप्लिट करते हैं यहां पे दिख्वातना 15 फंदों में हमने 10,35 बनाते हो कुम्प्लिट किया अग्धकि आगे करेंगे बाकिपी पज़िदी करेंगे ब ५ हम धागध लिए दूसरी लान पे हम सारी संदों को बनाते ग्लूम करेंगे कुछा है प्लस्लाइथ बनातेफुर करते हैं ढ़ल आगये सिरिटी सेड़ पियंगेब 15 संदों को ही चाहिद 7-4 बना log वी कहाुँ है जो बीच में को 15 में से ora 1–25 था फंदों को हम पहले सीधा बना हमारी 40-च लाइए पहला पंदल गो हम यहां पर देखिए 15 फंदे बुन भो ला मैं इस तरह से sleep करेंगे एक को उल्टा बनाना फिर एक बिना बुने लेना है आपको और एक हम उल्टा बनाएंगे एक बिना बुने लेना है और एक उल्टा बनाएंगे तब तक आपको बनाना जब तक कि last में 15 फंदे हमारे जो उल्टे इसे छोड़ते हैं बीच में जितने भी फंदे हैं सभी को आपको इसी तरह से करना एक उतार लेना आपको और एक आपको उल्टा बुनना फिर एक उतारना है और एक बुनना है इसी तरह से करते हैं लास्ट के 15 फंदे तक आएंगे और उसे हमें नॉर्मल उल्टा बना लेना है तो इस तरह से कर लेती हूँ फिर आगे आपको दिखाती हूँ कि क्या करना है गलते नहीं करना है ध्यान से देख लेना है कि कहां पे आपको उतारना और कहां पे आपको बुनना है ठीक है रेड फंदा एक उतारेंगे और एक हम से बूनेंगे इस तरह से ठीक है तो कर लेती है फिर दिखाती है अब देखे सीधी साइड आगे तो अब सीधी साइड इन 15 फंदों को पहले हम यहां पे उल्टा उल्टा बना लेते हैं इस तरह से धागा आगी करेंगे इस तरह से इन 15 पंदू को पहले हम उल्टा बना लेते हैं कि यहां पर 15 पंदू को हमने उल्टा बना लिया दो चार छे आर्ट तस बारा चौदा और एक पंदूरा अब क्या करेंगे धागा पीछे करेंगे अब यह जो हमने स्लिप के वा था फंदा इसे स्लिप करेंगे धागा आगे करेंगे जो ग्रीन करार का फंदा हमने बुना था है इसे हम उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे रेड वाला फंदा इस तरह से उतार लेना आपको धागा आगे करेंगे ग्रीन वाला फंदा को उलटा बनाना फिर से धागा पीछे ले जाएंगे और यह वाला जो रैड वड़ा पंदा अपको उतार लेना है फिर धागाा आगे करेंगे यहां पर गल्न तो इल्टा बुनना भगा पीछे करेंगे इससे उतारना है धागा आगे अगे घ्रीन को पर से उल्टा बनाएंगे ँर्प, और पिर से पास्तो तक रही इए डिशान बनाना एक राइड अगे धागा करेंगे अगे तुस तर kısmidd करेंगे फ़िस द Always Ready Add पांचवी स्लाई पे देखिए हमें कलर चेंज करना है तो पहला फंडा हम इसे हरे कलर से ही उतार लेते हैं इसकी वाद जो पूरी स्लाई है हम यहाँ पे कि अगर हम दूसरा कलर यहाँ पे लगाते तो हमारी यह गांट इस्टी जा जाएगी तरह से मैंने पहला फंडा उतार लिया अब इस तरह से कर तो हम ग्रीन कलर से पूरी स्लाई उल्टा उल्टा बनाते हुए यह पांच भी स्लाई हम कम्पीट करेंगे यानि कि यहाँ से फि हम पूरी स्लाई उल्टा बना लेते हैं और सीडी साइड से भी हर एक स्लाई जितनी लिए फंदे हैं सभी को हमें उल्टा उल्टा बनाते हैं फिर हम उल्टे साइड आते हैं इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ की क्या करना है पूरी स्लाई उल्टा इधर से भी और 15 फंदों को हम पहले ग्रेन क्लर से बुन लेंगे जैसे मैंने यहां पर बुना हुआ था 15 फंदों को पहले ग्रेन से बुनेंगे यासे लिया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नौ, दस, ग्यार, बार, तेर, चौदा और यह 15, 15 फंदों को हमने यहां पर उल्टा उल्टा बना लिये दो, चार, छे, आर्ट, दस, बारा, चौदा और एक पंदरा अब यहां पर देखे किस तरह से करेंगे, एक फंदा आपको बिना बुने लेना है एक फंदा फिर से हम उल्टा बनाएंगे, फिर एक फंदा बिना बुने लेना है एक फंदा उल्टा बनाएंगे, इस तरह से करते वे पूर्ट इसलाइए हम इसे तरह से बनाएंगे लास्ट में जो 15 फंदों रहेंगे उसे आपको नॉर्मल उल्टा बना लेना है जैसे मैंने यहाँ पर नॉर्मल उल्टा बनाया है सेम आपको इधर भी 15 फंदों को नॉर्मल बना लेना ठीक है फिर सीधी साइट आपको एक बड़ा और दिखा देते हूं रेड वाला फंदा फिर से आपको बिना बुने लेना है धागा आगे करना है एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे एक फंदा बिना बुने लेंगे धागा आगे एक फंदा बिना बुने धागा आगे और यहाँ पेश तरह से उल्टा ठीक है इसी तरह से करत से उलटा बना दिंगे तो आगे तो आगे पिर दिखाती हूं कि कैसे बनेंगी है तो इसे पूरा complete करके रख लिया हुआ है मैंने आपको बताए है साध एक से रो इसकी बात मैंने यह है जैन देखREAK को एक दो तेन चार पांच और यह है, चार पांछ चार वनाज़ान में यह पना Single भार कब hack लगने लगेगा ठीक है अगर जाती है तो यहां का भी आप जो मैंने 5 धारियां बनाई है बॉर्डर की उपर साइट से तब यहां पे 7 से 8 धारियां बना सकती हैं इसकी बाद देखी प्रोटल मेरे फंदे बन के आए थे 75 यानि 75 इसकी बाद मैंने यहां पर 11 फंदे और बढ 8 धारियां बना की कंपेट की है ठीक है 8 दूनी 16 स्लाइट बना के हमने कंपेट की है दोनों साइट अब देखे इसकी स्लाइट इस तरह की स्लाइट मैंने हर वार आपके बताई हुई है लेकिन जब भी आप बनाए यहां का फंदा थोड़ा सा चवाल इसे 45 होना चाहिए त अगर आज की आप सबक्राक करल्स होँगा सब्सक्राइबा पकर कर लेंगे इसे गांट देते हैं ऐसे कर लिए आप देखी अब देखें, यहां पर क्या करना है, यह जो बीच का पार्ट, अब आपको बताते हैं, इस तरह का पार्ट पकड़ते हैं, अगर आप सलाई करेंगी थे इसकी सलाई बहुत ही आपी अच्छी ही आएगी फिर से एक बड़ आपको दिखा दूंगी 17 ग्राम इसमें उन लगे एक सॉक्स में, यानि 34 ग्राम उन में आपके दोनों सॉक्स बनके रेडी हो जाएगा यहां पे देखे इधर से मैंने सलाई करते हैं, पुरा यहां तक हमने सलाई कर लिए हुआ और यहां पे 12 फंदों के हमने निसान लगा लिया, जो 12 चेन है इस तरह से, आप कॉंट कर सकती हैं तू तू तींग चार पांच छेश साथ आट नौ दस ग्यारा और ये बारापमे निसान लगा है इस निसान को वह यहाँ पे खोलेंगे खोलने कि वाद जो उपर का पाठ हम नहीं है यहाँ पे जो कट लगा है इसको इस तरह से कर देना है ठीक है ऐसे कर देना है इसके बाद इसकी सलाई हम इधर से इधर कर देंगे और इसकी सलाई इधर से इधर यहां पे ले लेते हैं इसकी सलाई सुरू करते हैं नर्मल सी सलाई है चले तो इसे करती हैं फिर आगे आपको दिखाती हूं पहन के फिर कैसे लगती है तोनों साइट कर रहे हैं तो इस सॉक्स के हमारे सलाई हो गई अब इसे हम सीधा करते हैं सीधा करने के बाद चले दिखाते हैं इसके बाद इसकी यह हमें सीधा कर लिया अब इसको नाफ के दिखाती हूं मैं आपको मसी नौन किया हमने जीर है इसके बाद इस सॉक्स को हमने तोटल 17-18 ग्रम ठीक है यानि अठार दनी 36 ग्राम उल्वे आपकी यह बनके रेडी हो जाएगी तो चलिए इसे पैन के भी दिखा देती हूं आपका यहाँ पर नीचे सेट से भी देख सकते हैं अगर यहाँ पर फंदे कम रहेंगे तो यह जो है एडी कम पार्ट यह जो ऊप से 47-48 भी रख सकते हैं तभी यह आप आएगा अपकी पैर उपे तो देखिए इधर से भी फ्नेसिंग वहत अच्छी है इसकी स्लाइग कुछ इस तरह से है नीचे साथ से में कुछ स्लाइग इस तरह से दिख रही है आपकी यह डिजन भी बहुत प्यारी है और यह सॉक्स आपको 5 अच्छे नंबर को आएगी अगर 6 नंबर के लिए है तो थोड़सा यह जो बाडर लाइन है यह थोड़सा आप और बना लिए ठीक है मोटी ओल से बनाएंगी तो यह जो डिजाइन में बना ही 5 डिजाइन में ही आपकी हम्प्टी चे हो जाएगी यह मेरी पतली व भूल गे थी मिलनियम उन है इसका नाम मिलनियम ठीक है यह वूल है यह तो चलिए बनाएएब हमें कमेंट करके जरूब होता है कि आज का वीडियो आप सबको कैसा लगा उमीद करती हैं कि अच्छा लगा हो तो प्लीस एक वीडियो का लाइक कर दें आप लोग कमेंट करके ज